आत्रे ब्राह्मणि का ठीक है देवी जो आपको रुची कर रहे वही नाम रखे पुत्र का नाम रखा दंदकारी तो महान कलो होता है गोकन महान पंदित होता है गोकनजी महराज तो सदाई वे तीर्थ यात्रा पर रहते हैं, भगवद बजन करते हैं, भगवान की गथा सुनते हैं, सत्संग में रहते हैं, सत्संग से सारा जीवन ही परिवर्टित हो गया है। गोकनजी महराज का संफून जीवन सत्संग में रहते हैं, और सत्संग के प्रभाव से इतना अजबत बेसिस्ट हैं, कि महराज ग्यानी भी हैं, विबेकी भी हैं, गोकनजी महराज सदैव भगवद भजन में लीन रहते हैं, गोबित का नाम जब करते हैं, भगवान की कथा सुनते हैं, सत्संग में रत रहते हैं, प्रेम से बोलू जाए स्रीजादा सत्संग में हैं, सत्त का संग हमेशा प्रभू के संग में ही रहते हैं गोकनजी महराज को महान पंडित हुएं, वो दुन्दकारी महान खल होता हैं अब दुन्दकारी घर में आता हैं, अब पहले तो छोटे बच्चों के साथ में चिंगों से खेलता हैं अब चिंगों से खेलते खेलते दीरे दीरे जुआ खेलने लगा जुआ में पैसे हार जाता है, और पैसे घर में दी मां देती है, दुन्दली देती है चार शे बार तो दुन्दली ने पैसे दिये हैं, तो दुन्दली से पैसा मांगकर भी ले जाता है और फिर पिर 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 कभी हार जाता है तो चोली से भी लेकर घर से जाता है पिता मना करते हैं तो पिता को डराता धंताता है और पैसे हार जाता है जुए में पैसे हारता है तो कभी-कभी मद्रिया मद्रा का सेबन करता है मद्रा के साथ-साथ मास का वख्षण करने लगा जा अब जिन घरों में महराज भेश्ट ठाकुर जी की सेबा करते थे उन घरों ने देखा कि मास के तुगड़े उस्राव की बोत्र रखी हुई हैं आत्म देव मना करते हैं डाटते हैं तो उल्टा लड़ने को तयार हो जाता है फुत्र के दुर्वे उहार से बड़े तुकी रही ने लगे माहराई गाउं के बच्चन को कुए में गरा देता है किसी से भी जबड़ा करने लगता है प्रेंज बोलो जैज सिदागा पिता ने बहुत उबदेश की आ लेकि उबदेश का कोई प्रभाव नहीं पुत्र का दुर्वे वहार वर्दास्त नहीं गाई जब मालने की धंकी देने लगता है तो आत्म देव निरास उदास अपने कश्मे बिर कि अरे ऐसा पुत्र तो होता है और ही नहीं कवी अच्छा था क्योंकि जो पुत्र एक तो पुत्र जनमेले उम्रत हो जाए तो कुछ दिन तक रोना पड़ता है माता पिता को एक पुत्र बौव होता है जो युवां वस्था प्राप्न करके फ्रिम्रत हो जाए तो भी रोना पड़ता है लेकिन सबसे दुख प्रदिस्थित्य होती है जी पुत्र कुपुत्र निकल जाए तो वो जीवन भन रुलादा एक तो याद में रुलाता है और एक दुर्ववार में रुलाता है किल्तु दुर्वववार जब पुन्तर करता है तो वो ऐसा रोना है फ़न पर क्छन रोना है आत्म देव बड़े दुखी रहते हैं रात्री का समाए हो महराज अपने कच्छ में बैटे हुए हैं क्या बात है क्या बात है पूर जैसे अपना आत्मी अपना दुख पूछता है तो रोने का मन नहीं आसु आते तो अपने को देख करके आत्मी जनों को देख करके आसू गिरने ही लगते है तुरंत लिपट कर रोने लगे आत्म देओ मेराज क्या करो बेटा तेरे बाई ने मेरा जीना हराम कर दिया है जिन गरों में थाकुजी के सिवा भूया कर दिया करता था आज देखो वहाँ सराग की बूतल और मास के ठुपड़े पड़े पड़े मैं तो बैस्त नहूं और बैस्तों के घर में तो यह अभी साथ है इससे बड़ा दुख क्या होई सकता है यही मेरे दुख का कारण है कि तेरे भाई ने मेरा जीना हराम कर दिया है बिटा मैं क्या करो तेरे भाई से मुझे दुख प्राप्त हो रहे है तो गोकर जी महराई तो परम बेबे की हैं बिद्वान है परम से बुली जये जैसे राजा लाजा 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 ल पिताजी आपके दुख का कारान है इसने जिस प्रकार दीप जलता है इसी प्रकार से इसने हाँ इसने इहवान विक्ती भी जुलत रहता है सुविश घंटे जलता रहता है